हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? आई होप कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा पाँच के विषय सामाजिक अध्ययन के सप्ताह चार की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि EDMC के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस वर्कशीट में टॉपिक है अध्याय चार, आओ पृथ्वी पर स्थान खोजें। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। प्यारे बच्चों, वैज्ञानिकों ने पृथ्वी पर विभिन्न स्थानों को खोजने के लिए ग्लोब पर कुछ काल्पनिक रेखाएं बनाई हैं। भूमध्य रेखा के समानांतर पश्चिम से पूर्व बनी वृत्ताकार रेखाएं अक्षांश रेखाएं कहलाती हैं। भारत से गुजरने वाली कर्क रेखा एक महत्वपूर्ण अक्षांश रेखा है। अब नीचे दिए गए ग्लोब के चित्र का अध्ययन करके प्रश्नों के उत्तर दीजिए। बच्चों, आप यहाँ पर देख सकते हैं ये ग्लोब का चित्र है। चित्र में बच्चों, यह है भूमध्य रेखा जो कि पृथ्वी के बिल्कुल बीच से होकर गुजरती है। ऊपर की तरफ है कर्क रेखा और नीचे की तरफ है मकर रेखा। फर्स्ट क्वेश्चन है, अक्षांश रेखाओं को समानांतर रेखाएं क्यों कहते हैं? तो आंसर है बच्चों, ये रेखाएं एक दूसरे के समानांतर चलती हैं, ये आपस में कभी नहीं मिलती, इसीलिए अक्षांश रेखाओं को समानांतर रेखाएं कहते हैं। अब है बच्चों, मिलान कीजिए। प्रमुख अक्षांश रेखाएं, रेखाओं का माप। कर्क रेखा 23.5 डिग्री उत्तर, भूमध्य रेखा 0 डिग्री, अंटार्कटिक रेखा 66.5 डिग्री दक्षिण, आर्कटिक रेखा 66.5 डिग्री उत्तर, मकर रेखा 23.5 डिग्री दक्षिण। अब है बच्चों, उत्तरी ध्रुव से दक्षिण ध्रुव तक जाती अर्धगोलाकार रेखाओं को देशांतर रेखाएं कहते हैं। ये रेखाएं देशों का मानक समय तय करती हैं। पृथ्वी पर स्थानों की सही स्थिति जानने के लिए अक्षांश व देशांतर रेखाओं का एक दूसरे को मिलने का स्थान देखा जाता है। पाठ्य पुस्तक से पढ़कर बताइए कि भारत किन अक्षांश व देशांतर रेखाओं के मध्य स्थित है। तो बच्चे, इसका आंसर है भारत करीब सड़सठ डिग्री पूर्व और अट्ठानवे डिग्री पूर्व देशांतर रेखा और आठ डिग्री चार मिनट और सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश रेखाओं के मध्य स्थित है। अगला क्वेश्चन है, भारत देश का मानक मध्याह्न क्या है? तो बच्चों, 82 एक बटा दो डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा को भारत का मानक समय रेखा माना गया है। अब है क्वेश्चन नंबर थ्री, नीचे दिए गए शब्दों से रिक्त स्थानों को भरिए। शब्द हैं ग्रीनविच, काल्पनिक, विषुवत रेखा, अक्षांश देशांतर, बयासी एक बटे दो डिग्री पूर्व। फर्स्ट है पृथ्वी के मध्य से होकर जाने वाली रेखा का नाम है, तो क्या नाम है? विषुवत रेखा। अक्षांश व देशांतर रेखाएं रेखाएं हैं, कैसी रेखाएं हैं? काल्पनिक रेखाएं हैं। पृथ्वी पर किसी स्थान का पता लगाने के लिए उस स्थान से गुजरने वाली अक्षांश व देशांतर रेखाओं का माप पता होना जरूरी है। नेक्स्ट है, मुख्य मध्याह्न रेखा इंग्लैंड के नामक शहर से होकर गुजरती है, तो किस शहर से होकर गुजरती है? ग्रीनविच से। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश में जबलपुर लगभग बयासी एक बटे दो डिग्री पूर्व मध्याह्न के नज़दीक पड़ता है। अब है क्वेश्चन फोर, नीचे दिए गए कथनों में से सही कथन के सामने सही तथा गलत कथन के सामने गलत का निशान लगाएं। भूमध्य रेखा सबसे लंबी अक्षांश रेखा है, यस हाँ सही है। अक्षांश और देशांतर रेखाएं वास्तविक रेखा होती हैं, तो ये गलत है। उत्तरी गोलार्ध में 89 और दक्षिणी गोलार्ध में 89 रेखाएं हैं, तो बच्चों ये सही है, आपकी किताब के अनुसार ये सही है। उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव तक जाने वाली रेखाएं देशांतर रेखाएं कहलाती हैं, तो ये भी सही है। प्रत्येक अक्षांश रेखा को मध्याह्न रेखा भी कहते हैं, बच्चों ये गलत है। अब है दिए गए बॉक्स में ग्लोब बनाकर प्रमुख अक्षांश रेखाएं दर्शाइए। तो बच्चों आप सभी को ये ग्लोब बनाना है, उस पर आपको ये रेखाएं दर्शानी है। भूमध्य रेखा बीच में है जिसे हम विषुवत रेखा भी कहते हैं। यह है बच्चों कर्क रेखा जो कि तेईस एक बटा दो डिग्री उत्तरी कर्क रेखा है। उसके बाद है नीचे की तरफ मकर रेखा, उसके बाद नीचे है अंटार्कटिक रेखा और ऊपर है सबसे आर्कटिक रेखा। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.